मार्क ट्वेन एक महान राइटर थे 1835 में जिन दिनों मार्क ट्वेन पैदा हुए थे उन दिनों हैली का धुमकेतु तारा पृत्वी से दिखाई दिया था हैली का धुमकेतु हर 75 साल के बाद पृत्वी से नजर आता है 1909 में अपनी मृत्यू से एक साल पहले मार्क ट्वेन ने ये कहा था कि वो धुमकेतू के साथ आये थे और धुमकेतू के साथ जाएंगे और उन्होंने कहा था कि ये मेरे जीवन की बड़ी निराशा होगी अगर मैं धुमकेतू के साथ नहीं गया 1835 के बाद 20 अपरेल 1910 को हैली का धुमकेतू फिर से प्रिच्वी से नजर आया और इसके ठीक अगले ही दिन 21 अपरेल को मार्क ट्वेन इस दुनिया से चले गए ये एक मेजर कोइंसिडेंस था धुमकेतू के बारे में मैं आपको बता दूँ कि हैली का धुमकेतू तारा आकरी बार 1986 में देखा गया था और अभी ये 2061 में फिर से दिखाई देगा